अब देखो नेक्स्ट जो क्वेश्चन हम लेके आ रहे हैं JEE ADVANCED SERIES में, वो मैंने यहाँ पे शो किया है और ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ कॉन्सेप्ट नहीं लगना है। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में बोल रहा है कि यहाँ पे हमारे पास एक ट्रायंगुलर वेज है। तो इस तरह से यहाँ पे एक ट्रायंगुलर वेज है, ट्रायंगुलर वेज में यहाँ पे इस तरह का एक ग्रूव बने हुए हैं। ये जो भी ट्रायंगुलर वेज है इसको हमने प्लेस किया है किसके ऊपर, फ्रिक्शनलेस सरफेस के ऊपर। यहां पे एंगल कितना दिया है, यहां पे एंगल दिया है अल्फा, ये एंगल दिया है बीटा, ये हाइट वहां पे दी हुई है एच। वेज का मास कितना दिया है, कैपिटल एम। अब क्वेश्चन को पढ़ो जरा, क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में बोल रहा है two identical small balls of mass M are held on the top of a triangular wedge of mass capital M and height h that is at rest on a frictionless horizontal floor. When the ball are released, they roll down the inclined faces of the wedge and at the bottom of the and at the bottom get stuck in in special traps. तो यहां पे ट्रैप बनाया है जहां पे जाके बॉल क्या हो जाती है, फिक्स कर जाती है या फिट कर जाती है। अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, how far will the wedge shift during the movement of the ball. How far will the wedge shift during the movement of the ball relative to, relative to wedge नहीं होना चाहिए, क्वेश्चन में होना चाहिए how far will the wedge shift during the movement of ball relative to ground. Actually ground के रेस्पेक्ट में ये वेज कितना मूव कर गया वो चीज कैलकुलेट करने के लिए बोल रहा होगा कि इसका सेंस ही नहीं बनेगा how far will the wedge shift during the movement of the ball. हम्म, तो करेक्शन है वहां पे क्या होना चाहिए, how far will the wedge shift during the movement of the ball relative to the ground. अब बताओ यहां पे इस तरह से दो बॉल्स को लाके प्लेस किया गया है कि नहीं प्लेस किया गया? इन दोनों का मास वहां पे क्या है, एम। अच्छा, अब अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन किस प्रॉपर्टी बेस्ड है, इस पूरे को मान लो जरा सिस्टम। अब बताओ इस पूरे को अगर सिस्टम मानोगे तो सिस्टम के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स कौन अप्लाई करेगा, ग्राउंड। ग्राउंड एक तो अप्लाई कर रहा होगा ग्रेविटेशनल फोर्स, बाकी ये सरफेस फ्रिक्शनलेस है, इसका मतलब है कि अगर इसको हम एक्स एक्सिस बोल रहे हैं, इसको वाई एक्सिस बोल रहे हैं, तो इस सिस्टम की प्रॉपर्टी क्या है? इस सिस्टम की प्रॉपर्टी है नेट एक्सटर्नल फोर्स एक्स के अलोंग वहां पे क्या है? जीरो है। और हमें मालूम है जिस डायरेक्शन में एक्सटर्नल फोर्स जीरो होता है उस डायरेक्शन में CENTRE OF Mass का एक्सेलरेशन जीरो होता है। CENTRE OF Mass का एक्सेलरेशन जीरो है, इसका मतलब है कि इनिशियली CENTRE OF Mass अगर रेस्ट में है तो बाद में भी CENTRE OF Mass कैसा रहेगा? रेस्ट में ही रहेगा। अब एक्सटर्नल फोर्स किस डायरेक्शन में नहीं लग रहा है? एक्स के अलोंग, तो इसका मतलब है CENTRE OF Mass, हम ऐसा बोल सकते नहीं बोल सकते हैं, acceleration of centre of mass x के अलोंग जीरो है। एक्सेलरेशन जीरो है, इसका मतलब है कि अगर पहले रेस्ट में है तो रेस्ट में भी रहेगा, बाद में भी रेस्ट में रहेगा, और पहले से ही अगर वेलोसिटी चल रहा है तो बाद में भी वेलोसिटी चलता रहेगा। तो बताओ CENTRE OF Mass एक्स के अलोंग रेस्ट में है कि नहीं है पहले, तो बाद में भी रेस्ट में रहेगा। तो हमें प्रॉपर्टी क्या यूज करनी है? Velocity of centre of mass x के अलोंग क्या होगा? जीरो होगा। और CENTRE OF Mass के अलोंग वेलोसिटी अगर जीरो है तो वहां पे याद होगा अगर तीन पार्टिकल होते हैं तो फॉर्मूला हम लोग यूज करते थे M one R one plus M two R two plus क्या होता है M three R three equals to zero. बताओ अगर तीन पार्टिकल होते हैं तो यही फॉर्मूला बनता ही नहीं बनता, M one R one plus M two R two plus M three R three zero. R one R two R three displacement होते हैं एक्स के अलोंग। अब मान लो कि ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, अब डायग्राम ऐसा ड्रॉ करो, मान लो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में ये वेज कितना चला एक्स आगे की ओर, ये हमने मान लिया कि ग्राउंड के रेस्पेक्ट में ये वेज कितना चला एक्स आगे की ओर, और हमारे पास एक ऑब्जर्वर है जो कहां बैठा हुआ है, वेज पे। अब जो ऑब्जर्वर वेज पे बैठा होगा उसको कुछ टाइम बाद बॉल यहां दिखाई देगी ग्रूव में, ये बॉल उसको यहां कहीं फिट हो जा, फिट दिखाई देगी बॉल। अब बताओ जो ऑब्जर्वर वेज पे बैठा है, जो ऑब्जर्वर वेज पे बैठा है उसके लिए, जो ऑब्जर्वर तुम्हारा वेज पे बैठा है उसके लिए ये बॉल हॉरिजॉन्टली कितना चली, तो ये चली x1। अब कैसे कैलकुलेट करोगे, तो ये एंगल बीटा, ये एंगल एच, तो फॉर्मूला यूज कर लो। फॉर्मूला क्या था, tan beta equals to h upon x one. तो यहां से हम ऐसा बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं कि जो भी x1 रहेगा, x1 की वैल्यू H upon tan beta है। ये डिस्प्लेसमेंट ध्यान रखना विथ रेस्पेक्ट टू वेज है। अच्छा, वेज वाले ऑब्जर्वर के लिए बॉल यहां पे थी, कुछ टाइम बाद बॉल यहां पहुंची, तो इसके लिए डिस्प्लेसमेंट लेफ्ट की ओर हुआ कि नहीं हुआ? ये एंगल अल्फा है, तो सिमिलरली जिस तरह से हमने x1 calculate किया है उसी तरह से तुम x2 भी कैलकुलेट कर लोगे और x2 की वैल्यू आएगी h by ten alpha. देखो आएगा कि नहीं आएगा। अब सब कुछ हमें यहां पे प्लेस करना है और ध्यान रखना है हमें फॉर्मूला क्या यूज करना है, बॉल का displacement with respect to ground क्या होगा, बॉल का displacement with respect to wedge plus wedge का displacement with respect to ground. जब भी हम ये फॉर्मूले यूज करते हैं तो R1, R2, R3 ये सभी डिस्प्लेसमेंट सेम फ्रेम में होते हैं और बेसिकली वो हमने वहां पे इनर्शियल फ्रेम लेके इसको डिराइव किया था। तो R1, R2, R3 ये सभी डिस्प्लेसमेंट x के अलोंग है लेकिन विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड है। अच्छा, सबसे पहले वेज को देखो, वेज राइट की ओर जा रहा है तो वेज के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे m into x है। अब इस बॉल को देखो जरा, अगर मान लो इसको हम बोल रहे हैं बॉल ए, इसको हम बोल रहे हैं बॉल बी, तो बॉल ए का displacement with respect to wedge आगे की ओर हुआ है और वेज का displacement with respect to ground आगे की ओर हुआ है। तो दोनों का डायरेक्शन अगर सेम होगा तो विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड वो कितना चला, x प्लस एक्स वन चला, तो हम यहां पे यूज करेंगे m into x plus x one, x one का मतलब हो गया h अपॉन टेन बीटा। अब ध्यान रखना है ग्राउंड फ्रेम में अगर दो का डिस्प्लेसमेंट राइट की ओर हो रहा है तो एक का डिस्प्लेसमेंट लेफ्ट की ओर होना चाहिए, तभी तो तीनों का सम जीरो होगा। तो माइनस एम इंटू, अब क्या लिखोगे, ग्राउंड फ्रेम पे अगर देखोगे तो ग्राउंड फ्रेम पे देखो block with respect to wedge कितना चला, तो block with respect to wedge x two चला, वेज ग्राउंड के रेस्पेक्ट में कितना चला, x चला, दोनों के बीच में एंगल 180 है और हमें डिस्प्लेसमेंट लेफ्ट की ओर चाहिए, तो हम क्या लिखेंगे इसको, हम लिखेंगे x2 two minus x equals to zero. देखो इतना समझ में आया कि नहीं समझ में आया? दो का डिस्प्लेसमेंट राइट की ओर है तो तीसरे का डिस्प्लेसमेंट लेफ्ट की ओर होना चाहिए, लेफ्ट की ओर तभी पॉसिबल होगा जब x2 greater than x होगा। तो डिस्प्लेसमेंट हो गया x2 minus x। अब x2 की वैल्यू पुट कर दो जरा, तो x2 की वैल्यू अगर पुट करोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी h upon tan alpha minus x equals to zero. देखो आ रहा है कि नहीं आ रहा है वहां पे। अब अगले स्टेप में क्या करोगे, अगले स्टेप में इसको सिंप्लीफाई करो, m into x plus m into x plus हो जाएगा m h upon tan beta minus m h upon tan alpha minus minus plus m x equals to zero. अब इसको तुम सिंप्लीफाई करोगे तो रिजल्ट वहां पे क्या हो जाएगा, रिजल्ट हो जाएगा m plus two m into x, m plus क्या हो जाएगा टू एम इंटू एक्स, ये उधर जाएगा, m इंटू एच तो कॉमन हो जाएगा, और वहां पे जब लेके जाओगे उस साइड अगर लेके जाओगे तो ये बन जाएगा one upon tan alpha minus one by tan beta. देखो होगा ही नहीं होगा, one upon tan alpha minus one by tan beta. तो यहां से चेक कर लो x की वैल्यू क्या आएगी, x की वैल्यू आएगी m h upon m plus two m, और ब्रैकेट में जाओगे वन अपॉन टेन अल्फा क्या होता है, cot alpha minus cot beta. तो चेक करो यही हमारा वहां पे आंसर होगा कि नहीं होगा। तो क्वेश्चन में यही पूछ रहा है कि जब ये बॉल स्लाइड करके नीचे आ जाएगी तो उस टाइम पे वेज का डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है, और इस तरह का क्वेश्चन IIT-JEE में पूछा जा चुका है जहां पे CENTRE OF Mass की इस प्रॉपर्टी को उसने क्या किया है, यूज किया। ये मैं नहीं बोल रहा हूं कि सेम क्वेश्चन पूछा गया आईआईटी में, लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है CENTRE OF Mass का, ये कई बार IIT-JEE में पूछा जा चुका है। ठीक है, तो एक बार चेक कर लो कि कैलकुलेशन अपन ने सही किया है नहीं किया है वहां पे। ठीक है, तो नोट डाउन कर लो इसको।